एनिमल बॉक्स ओफिस कलेक्शन रनबीर कपूर की फिल्म की कमाई में गुरुवार को थोड़ी गिरावट देखने को मिली हालां की उम्मीद है कि विकेंड पर फिल्म एक बार फिर रफ्तार पकड लेगी रनबीर कपूर स्टारर एनिमल बॉक्स ओफिस पर एक के बाद एक रिकॉर्ड तोड रही है यह फिल्म एक सप्ता से सिनेमा ग्रों में है और इसकी गती धीमी होने के कोई संकेट नहीं दिख रही है जल्द ही यह संजू के बाद रनबीर के करियर की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म होगी जिसने 2018 में सिनेमा ग्रों में रिलीज होने पर 342.53 करोड रुपे कमाए थे गुद्वार तक एनिमन ने घरेलू बाजार में 312.96 करोड रुपे की शुद कमाई की अब सिनेमा ग्रों में साथमे दिन फिल्म को सुभा और दोपहर के शो में अच्छी ओक्यूपेंसी मिली जिससे 15.11 करोड रुपे की कमाई हुए इससे फिल्म का कुल कलेक्शन 328.48 करोड रुपे हो गया है फिल्म के प्रोडक्शन बैनर टी सीरीज के अनुसार वैश्विक स्कर पर फिल्म का कलेक्शन 6 दिनों के बाद 527.6 करोड रुपे है सिनेमा घरों में अपने साथवे दिन फिल्म ने सुभा और डोपहर के शो के दौरान मजबूत दर्शकों का प्रदर्शन किया जिसके परिणामस्वरू 15.11 करोड रुपे की अतिरिक कमाई हुए बॉलिवुड से रिलेटिड लेटिस्ट अपदेट पाने के लिए टॉप बॉलिवुड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करूँ थैंक यू